और डिले में योगा क्लास को लेकर सियासत चरम पर है CM अर्विन केजिवाल ने उप्राजिपाल पर हमला भूतने हुए कहा कि योगा क्लास फर से शुरू कर दी गई है जिनको उप्राजिपाल विक्य सक्सिना ने बंद कर दिया था मुखी मंतरी आर्विन केजिवाल ने दिल्ले की योगशाला को चालू रखने के लिए दिल्ली वालों से शक्षकों का खर्च उठाने के अपील की है केजिवाल ने कहा कि लोग आगी आएं और योग शक्षकों का खर्च उठाएं सीम केजरिवाल ने कहा कि एक फोर नंबर ज़ारी कर रहे हैं, एक योगा टीचर को सुभे और शाम के 15,000 रुपे महिना दीते हैं, जो जो लोग टीचर का वेतन उठाना चाहते हैं, को लोग वाटसेप पर मेसेज करें, दिल्ली सरकार ने वाटसेप नंबर भी ज़ारी किया ह और साथी केजरिवाल ने बीजेपी पर जम कर निश्वाना साधा, केजरिवाल ने कहा कि लोग नेगिटिव राजनीती पसंद नहीं करते हैं, और बीजेपी के पास गिनानी के लिए एक काम नहीं है, केजरिवाल ने कहा कि पिया मोधी की रैलियों में भीड नहीं आ रही ह देखे, लोग नेगिटिव राजनीती पसंद नहीं करते हैं, लोग काम पसंद करते हैं, खास कर पिछले 7-8 महीने से जिस तरह से जो नई LG साब आई हैं, इन्हों ने और BJP ने मिलके दिल्ली के लोगों की जिन्दगी नर्क करने की कोशिश की है, लोग इसको पसंद नहीं कर रहे हैं, आप काम रोकते जा रहे हो, काम रोकते जा रहे हो, काम रोकते जा रहे हो, जनता देख रही है, और हम काम करते जा रहे हैं, किसी तरह से लगे हैं, किसी तरह से लगे हैं, अब योग भी रोक दिया, बताओ, योग भी रोक दिया, योग क aver 1,000 के multiples में आप मुझे कहें कि मैं nur 1 children का देना चाहता हूं मैं 2 teachers की तनका देना चाहता हूं मैं 4 teachers की तनका देना हम चाहते हैं कि जदा से जदा लोग मिलके इसको इसके अंदर इस पुणने के काम में भागिदार बने यह इस चीज पर वोट मांग रहे हैं आपने काम क्या किया है खुद भी काम नहीं करते दूसरों को भी नहीं करने देते हो लोग नेगेटिव राजनीती पसंद नहीं करते आजकल वो एक स्टार प्रचारक को लेकिया है, वो सुकेश चंदरिशेखर, वो मैं तो उनसे, मतलब वो आजकल वो ही सेम भाषा सीखरा है वो इसकी, जो बीजेपी वालों के, बीजेपी वाले भी अपनी प्रेस कॉंफरेंस में कहते हैं, के जीवाल का लाइट डिडेक्टर टेस्ट होना चाहिए, वो भी कहने लग गया कि तो वो बिलकुल ट्रेन हो गया, बीजेपी में शामिल होने के लिए, किसी भी दन हो सकता है कि ये लोग शामिल करा ले, और उसे तो स्टार प्रचारक बनाना चाहिए, क्योंकि आजकल मैंने सुना है, मोधी जी की सभाओं मे भीड़ भी नहीं आ रही है,